क्या प्रीक्वल की कहानी होगी सीक्वल में कंटिन्यू क्या शान्ती के पॉइंट ऑफ व्यू से बनेगी फिल्म क्या राधा का किर्दार होगा सीक्वल में शामिल हलो दोस्तो मैं हूँ इस्प्रीहा मैं हूँ आज के लिए आपकी होस्ट और दोस्तो राज खबर लेकर आई हूँ फिल्म मजधार के बारे में तो दर्शको आपको क्या लगता है आकर किस धंग से मजधार 2 की कहानी लोगों के बीच आएगी अगर नहीं पता तो हम आपको बताना चाहते हैं कि हो सकता है कि मजधार 2 प्रीक्वल की एक कंटिनुएशन हो जी हाँ प्रीक्वल की कहानी जिस मजधार में छोड़ी गई थी वही से वापस इस कहानी को उठाया जाएगा और एक नए फ्लोट और नए तरीके के साथ दर्शकों के सामने रखा जाएगा प्रीक्वल की एंडिंग में गोपाल भी मर जाता है और राधा भी पर आखिर राधा की बेटी शांती का क्या होता है वही कृष्णा भी अपनी बेटी के साथ कहानी के एंड में जिन्दा रह जाता है पर आखिर इन किर्दारों का क्या हुआ और किस तरह से उनकी जिन्दगी बदली गोपाल और राधा के बाद इन सारे सवालों का जवाब हम आने वाले हैं सीक्वल से मिलने की उम्मीद कर सकते हैं और अगर इस फिल्म को एक कंटिनुएशन फिल्म के रूप में बनाया जाता है तो पुराने दौर के दर्शकों के साथ ने दौर के दर्शक भी फिल्म को देखने पहुचेंगे जिस वज़ा से सीक्वल को थेटर्स में अच्छी खासी भीड मिलने की बहुत उम्मीद है और अब ये भी हो सकता है कि सीक्वल की कहानी भी मजधार में छूट जाए और वही खतम हो जाए वैसे तो मेकर्स के पास ऐसी कई चीज़े हैं जिससे वो प्रीक्वल को सीक्वल से जोड़ सकते हैं पर हो भी सकता है कि सीक्वल में बैक स्टोरी को जादा ना दिखा कर आने वाले वक्त में क्या हुआ इस बात पर फोकस किया जाएगा वही हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि जिस तरह से प्रीक्वल में कृष्णा को सेंटर में रखा गया था कुछ उसी तरह सीक्वल की कहानी कृष्णा और आधा की बेटी शांती के नजरिये से दिखाई जाएगी क्योंकि सभी को जानना है कि आखिश शांती का बच्पन कैसे बीता और क्या उसने कभी अपनी मा के बारे में कृष्णा से नहीं पूछा क्या वो गोपाल को जानती थी साथ ही उसकी जिंदगी क्या मोड लेगी जब उसे उसकी जिंदगी की असलियत के बारे में पता चलेगा इन सारे सवालों के जवाब हमें इस फिल्म में मिल सकती है साथ ही शांती आने वाले वर्ट में किस तरह की चीजों का सामना करेगी इस बात का भी खुलासा सीक्वल में किया जा सकता है वही जिस तरह से प्रीक्वल में मालवी का तिवारी ने शांती का किरदार निभाया था तो सीक्वल में थोड़ी और बड़ी हो चुकी शांती का किरदार कोई ऐसी आक्ट्रस निभा सकती है जो अपने 30's या 40's में हो या फिर हो सकता है कि मालवे का तिवारी को ही फिर से कास्ट किया जाए जो बड़ी शांती का किरदार निभाए साथ ही तबू जैसी आक्ट्रस को मरधार 2 में शांती का किरदार मिल जाए कहानी में भले ही नए पात्र होंगे लेकिन पुरानी कहानी को भी एक मुद्दा बनाया जाएगा और मेकर्स द्वारा कनेक्शन मेंटेन करने की कोशिश बिलकुल की जाएगी देखते हैं कि मेकर्स का ये एक्सपेरिमेंट किटना कामयाव होता है वैसे आपको क्या लगता है राधवापस आईगी हां हां हम जानते हैं कि फिल्म में उसके किरदार को मार दिया गया था लेकिन किसी को उसकी जिंदेगी की सच्चाई के बारे में नहीं पता और ना ही किसी ने उसकी मौत की सच्चाई जानी है इसलिए हो सकता है कि उसके किरदार को एक आखरी बार दिखाया जाए और वो भी सीक्वल के क्लाइमाक्स में सिर्फ ये दिखाने के लिए कि वो कभी मरी ही नहीं थी राधा के बारे में भी बहुत कुछ जानना वाकी रहे गया था जिसे आने वाले वक्त में हम सीक्वल के थूँ जान सकते हैं वैसे क्या आप राधा के किरदार को वापसी करते हुए देखना चाहते हैं अपनी राय हमें कॉमन सेक्शन में जरूर बिताएगा और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और तुमी दुनिया से जोड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल बॉलिग्राज स्टूडियोस को